दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे इसके साथ ही वीडियो के अंत में आप से एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बोक्स में बताना है कोरोना से मरने वालों की अंतियोष्टी का खर्चा उठाएगी राज सरकार जिहां बिहार सरकार ने राज में बढ़ते संक्रमन के मद्द नेजर बड़ा फैसला लिया है नितिस कुमार के नेतुत वाले सरकार ने कोरोना क्राइसिस मेनेजमेंट गुरूप की बैठक के बाद राज में लोगडाउन ना लगाने का फैसला लिया है हाला कि कुछ चीजों पर सक्ति को बढ़ा दिया गिया है इसकी जानकारी विकास आयोत आमिर सुभानी ने बदवार को प्रेंस कॉनफरेंस के जरियत दी है आपको बढ़ा दे कि बैठक में कुछ अहम फैसल ले गए हैं जिसमें पुरे बिहार में धारा 144 लागू रहेगी साम चार बजे ही बंध हो जाएगी सारी दुकाने कोरोना जाज की संक्या बढ़ाए जाएगी सारे वेंटिलेटर को चालू किया जाएगा जागरूता के लिए मायक से प्रचार किया जाएगा आसानी से मिलेगी रेमडिसिवेर की दवाया और जरुत पढ़ने पर किराय पर ले जाएगी अम्बुलेंस बिहार में एक मैं से सुरू होगा अठारा वर्च से उपर के लोगों का टिका करन यहाँ जाने इस से जुड़ी पूरी प्रक्रिया जी हाँ आगामे एक मैं से सुरू होने वाले कोविड-19 टिका करन अभियान की सत परतिसत सपलता के लिए स्वास्त विबाग पूरी तरह से आवस्यक तयारियों में जुड़ गया है इस चरन में 18 वर्च से उपर के सभी महिला और पूरुस को कोरोना का टिका लगा जाएगा ऐसे लोगों को चिनित करने के प्रक्रिया सुरू हो चुकी है अभियान सुरू होने के साथ ही इस आयू वर्च के दारे वाले बिमार एवं सामाने तरह के सभी लोगों को पिछले चरन की तरह इस बार भी पंजिकरन कराने के बाद टिका देने का कारे सुरू हो जाएगा इसके लिए आरोगि सेतु एवं कोविन एप के मायदम से पंजीकरन की प्रक्रिया शुरू हो गई है आप अपना पंजीकरन जरूर करवा लें अगर आपके ओम्र 18 वर्स से अधिक है और आपने अभी तक वैक्सिन नहीं लगवाया है तो आप पंजीकरन जरूर करवाएं पर रोक लगा दी गई है कोरोना के बढ़ते कहर के बेज राज सरकार ने डीजे पर पूरी तरह से रोक लगा दिया है बारात और वर्माला को लेकर भी सरकार ने कई बड़े निर्दिस दिये हैं दरसल को देखते वे सरकार ने साधे बिया पर कुछ बंदी से लगाई थी लेकिन लोग मान नहीं रहे थे डीजे की धुन पर कोरोना प्रोटोकोल की धज्या उड़ा कर नाच गाना का सिलसला जारी था अब सरकार ने डीजे पर पूरी तरह से रोक लगा दिया है ना बज़ेगा डीजे और ना ही होगा डांस इसके लावा आपको बदा दे कि साधे ब्या में सिर्फ 50 लोग सामीलों पाएंगे यानि बाराती और सराती मिलाकर कूल 50 लोगी सामीलों पाएंगे बिहार के एक और जिले में लोगडाउन का एलान डियम ने लिया बड़ा फैसला बिहार में कोरोना संक्रमन का कहर जारी है राजदानी पटने के अलावा आने जिलों में भी कोरोना के दूसरी लहर बड़ी तेजी से फेल रही है कोरोना की रोक्ताम को लेकर नवादा के बाद किसन गंज के डियम ने एक बड़ा कदम उठाया है किसन गंज के जिला अधिकारी आदिती परकास ने तीन दिनों के लिए कम्पलीट लोगडाउन का एलान किया है कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए डियम ने यह फैसला लिया है तेजस्वी ने कियाद नितिस से गुहार तेजस्वी ने कहा तबाही का मंजर साब दिख रहा है पिछले साल जैसी गलती दुबारा मत किजिए पिछले से बढ़ते कोरोना के मामले पर बिपक्ष ने चिंता जाहिर करते हुए मुखमंत्रे नितिस कुमार से अपिल की है नेतब प्रतिपक्ष तेजस्वी ने सरकार से कहा कि राज में तबाही का मंजर साब दिख रहा है ऐसे में अप्रोच बदलने की आवश सकता है कम आकड़क दिखाने की वज़ए से औक्सिजन वैक्सीन इंजेक्षन रेमडे सिवीर वेंटिलेडर इत्यादी और जरोरी सायता भी नहीं मिल रहा है और आप कुछ भी बोल नहीं रहे है आरजेडी विधायक ने दिये एक करोर पैतिस लाख रुपे कोरोना मरेजों के बहतर इलाज के लिए डियम को लिखा लेटर पिहार में कोरोना महमारी के इस दोर में मरेजों की मदद के लिए राज़त विधायक ने हाथ आगे बढ़ाया है गोपाल गंज के बेंकुडपूर विधानसवा चेत्र के राज़त विधायक प्रेम संकर यादव ने एक करोर पैतिस लाख की रासी डोनेट किया है उन्होंने ये रासी विधायक प्रेम से कोरोना मरेज के इलाज के लिए विवस्ता करने के उद्धिस से डियम को सोपे हैं इस रासी से 400 बेड दवा और परियाप्त संक्या में ऑक्सिजन सिलेंडर की खरीद की जाएगी डोनेशन के बाद विधायक ने डियम को एक लेटर भी लिखा है इसमें कहा गया है कि मुखमंत्री चेतर विकासी योजना के अंतरगत मिलने वाले रासी में से विधायक फंड से यह रासी दी जा रही है इससे जिले में कोरोना मरीजों के इलाज के लिए बेड़ दवा अक्सिजन और चिकित से उपकरन की खरीद करे ताकि कोरोना मरीज के इलाज की समोचित व्यवस्ता हो सके बिहार में भोकम का जटका कई जीलों में हिली धरती जी हाँ कोरोना संकर से जूज रहे बिहार में इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आई है बिहार के कई इलाकों में कल सुब भुकम के हलके जटके महसुस किये गए है भागलपूर मुंगेर पूर्निया कटिहार समेत कई इलाकों में लोगों ने भुकम का जटका महसुस किया आपको बदा देखी है जटका कल सुब 7 बजकर 51 मिनट में आया है बिहार में नहीं थम रही है कोरोना के रप्तार एक दिन में मिले 13374 नई संक्रमित जी हाँ बिहार में कोरोना वारेस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं राज में पिछले 24 गंटे में 13374 नई कोरोना सं साथ नई संग्रमित मिले हैं पठना सेद साथ जीलो में 500 से अधिक नई संक्रमन के मामले मिले हैं और अंगाबाद में 597 बैगोसरा में 764 गया में 1133 पुर्निया में 548 सारान में 589 और पाश्चिमी चमपरान में 547 नई संक्रमित मिले हैं बिहार में आज से कुछ इस्तानों पर हो सकते है बारिस किसानों के लिए विशिस सला जिया बिहार में 29 अपरेल से मौसम के करवट लेने के आसार है विशिसकर पुर्वी बिहार में पश्चमी और पुरवया के मिलने से कुछ इस्तानों पर तेज बारिस के आसार है इस दोरान तेज हवाय भी चलने के पुरवानमान जारे किया गया है इसकी वज़ा से पुरे प्रदेश में उचतम तापमान गिरेगा और नियोंतम तापमान में इजापा होने का संकेत है अधिकारिक जानकारी के मताबिक 29 अप्रेल को पूरी बिहार में चकरवर्ती परिस्तिया बन रही है इससे अगले दो दिन 30 और एक मैं को भी प्रदेश के कुछ इलाकों में प्रिमानसुन आ सकता है बिहार में 15 तक पूरे होंगे पियम योजना की सबे अध निर्मित आवास परवासि मजदूर को मिलेगा रोजगार कोरोना मामारे के दोरान राज में दोबारा लोट रहे परवासि मजदूर को पियम आवास योजना ग्रामिन के तहत बड़े प्यमाने पर रोजगार देने के तयारी चल रही है ग्रामिन विकास विवा की और से इसकी तयारी की जा रही है प्रदार मंत्री आवास योजना की प्रगर्थी को लेकर मंगलवार को ग्रामिन विकास मंत्री स्रवनकवार ने बताये कि वित्य वर्ष 2016 से 2021 तक कूल समिकित लच्च 32,60,970 के विरूद अब तक 19,40,000 से अधिक आवास पुरे हो चुके हैं जो लच्च का लवग 60,30 है अवदरे इंद्रा आवास को विसे सभ्यान चला कर 15 मैं तक पूर्ण कराने के लिए जीलों को निर्देश दिया गया है बिहार में कुरोना गाइलान का पालन नहीं किया तो सारवजनिक गाड़िया की जाएगी जब पारिवान विबाग के सचीव संजे कुमर अगरवाल ने कुरोना संक्रमन से बचाव के लिए बसो और अइन वाहनों के परिचालन से संबन्दित सभी जिला दिकारी वरिया पुलिस अदिक्चक को दिसा निर्देश दिया है अगर सपर के दोरान लोग बिना मास्क के मिलेंगे तो उनकी खिलाब कारवाई होगी और वहान को भी जब कर लिया जाएगा स्रीय अगरवाल ने कहा कि कोरोना का संक्रमन बढ़ रहा है यह चिंता का विसाई है इसलिए जरूर है कि लोग कुविट के प्रावधानों का पालन करे राज सरकार द्वारा जारी दिसा निर्देश का पालन करे और इसकी निगराने सभी जिला अधिकारी करे उन्होंने कहा कि भीड बाहर से बचे बहुत जरोरी हूँ तभी घर से बाहर निकले मास्क लगा खूद के साथ दूसरों को भी सुरक्षित रख सकते हैं बड़े कवर बिहार में छोटे बड़े वाहनों में 50 फिजदी से ज्यादा यात्री बैठाने पर होगी कड़ी करवाई कोरोना संग्रमन को नियंतरन पाने के उद्देश को लेकर जारी COVID-19 गाड़लाइन का सही तरीके से पालन सुनीचित कराने के लिए गुरवार से जीले के सारे और गरामिन छेत्रों में वाहन पर कड़ी निगराने अभियान चला जाएगा जीला परिवहन विभाग द्वारा अभियान के द्वरान या शुनीचित कराया जाएगा कोई भी बस, टेक्सी या आटो को अपनी निदारिट सीट से पचास से ज़्यादा यात्री नहीं बिठाने का आदिस दिया गया है ऐसा ना करने पर वाहन मालिकों के खिलाब कड़ी कारवाई की जाएगी डिटियो जनादन कुमार तथा M.U.I. K.K. 3 पार्टी के नेत्युत में अभियान की सबलता के लिए विसेश टीम की गठित की गई है बस के अंदर निदारिट सीट से पचास फीज़े ही यात्री को सबर करने के लिए बैठाना है चत पर यात्री को नहीं बैठाना है ओटो में भी यात्री को पचास फीज़े ही यात्री को बैठाना है साथ ये ओटो ड्राइवर की सीट के आसपास किसी भी यात्री को नहीं बैठाना है ऐसा नहीं करने वाले वहानों का परमीड भी रद गिया जाएगा कोरोना पर टिके की मार पहले दिन सिर्फ तीन घंटे में 80 लाक ने कराया वेक्सिनेशन के लिए रेजिस्टेशन जिहां एक माई से होने वाले अगले पेज की टिका करन अभियान में 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को वेक्सिन लगाई जानी है इसके लिए बुदवार साम चार बजे से रेजिस्टेशन के सिर्वाद भी हो गई है बड़ी संक्या में लोग टिका लगवाने के लिए उत्सक नजर आ रहे हैं कोरोना वारेस की घातक होती दूसरी लहर के बीच एक घंटे के अंदर 35 लाक लोगों ने टिका करन के लिए रेजिस्टेशन करवा लिया है वह पहले तिन गंटे में तकरीबन 80 लाक लोगों ने खुद को रेजिस्टर किया है इस फेज में 18-44 साल के बीच के लोगों को टिका लगेगा सरवातिक कुछ समय में कोविन वेबसाइट पर कुछ दिक्कते जरूर देखी गए लेकिन फिर वाद में आसानी से रेजिस्टेशन होने लगा बिहार में लोगडाउन को लेकर एंडिये में बड़ी तकरार अमांजी ने रखी ये बड़ी सरते जी हाँ एक तरब बीजेपी और वियाएपी जहराज में लोगडाउन लगाने के मांग कर रहे हैं वहीं गडबंदन में सामील पूर्व मिखमंतरी जीतरणा माजी और उनकी पार्टी ने लोगडाउन लगाने के लिए बड़ी सरते सामने रख दी है जीतरणा माजी ने कहा कि वह एक ही सरत पर लोगडाउन का समर्तन करेंगे अगर सबका बेजली पाने बिल इसकुल कोलेज की फिस माप कर दी जाए किराएदारों का किराया माप किया जाए बैंक लोन eami को भी माप कर दिया जाए माजी ने कहा कि किसी को सौक नहीं होता कि जान जोकिम में डाल कर बाहर जाए लेकिन रोटी और कर्च के कारण सब कुछ करना पड़ता है यहाँ बात एर कर्णिशनर में रहने वाले लोगों को समझ में नहीं आई मैं में बारा दिन बंद रहेंगे बैंक यहाँ देखिए पूरी हॉलिडेल लिस्ट जी हाँ अपरेल मैने को खतम होने में बस कोची दिन बाकी रह गए हैं वह मैं में बैंक कूल बारा दिन बंद रहने वाले हैं हलाकि अलगलग राज्यों में अलगलग बंदी है इनमें सब्ताइक बंदी और दुसरे सनिवार की बंदी सामिल है आपको बता दे कि एक मैं को लेबर डिपर कुछ इलाकों में बंदी है दो मैं को रईवार है साथ मैं को जमाद ओल विदा जमू कस्मिर के बैंक बंद रहेंगे आट मैं को दुसरे सनिवार है नो मैं को रईवार है 13 माई को एद की कुछ इलाकों में बंदी रहेगी 14 माई को भगवन, स्री प्रसुराम, जैनती पर बंदी रहेगी 16 माई को रहिवार है, 22 माई को चोथा सुनिवार 23 माई को रहिवार, 26 माई को बुद्ध पूर्निमा और 30 माई को रहिवार है